बॉलीवुड के गलियारों में जब हम अपने कदम रखते हैं तो बहुत सारे ऐसे किस्से और कहानियाँ हैं जो हमें अपने साथ मानो गुजरे हुए वक्त में ले जाते हैं। इन्हीं किस्से और कहानियों को हम अपनी खास सीरीज़ ओल्ड बॉलीवुड के ज़रिए आप तक पहुंचाएँगे। चलिए फिर यादों के फ्लैशबैक में और बताते हैं raj kapoor से जुड़ा हुआ एक किस्सा। यश चोपड़ा ने बेशक बॉलीवुड में एक्ट्रेसेस को सिफॉन साड़ी पहनाकर उनकी खूबसूरती और उन पर फिल्माए गए गानों को एक नया आयाम दिया था, लेकिन एक वक्त ऐसा भी था जब सफ़ेद साड़ी में बॉलीवुड की अभिनेत्रियाँ पर्दे पर जादू बखेरा करती थी। इस ट्रेंड को शुरू किया था बॉलीवुड के शोमैन raj kapoor ने। सफ़ेद रंग को यूँ तो सादगी का रंग माना जाता है, लेकिन raj kapoor ने अपनी फ़िल्मों के ज़रिए मानो इस रंग की परिभाषा ही बदल दी थी। सफ़ेद साड़ी में एक्ट्रेस raj kapoor की फ़िल्मों की पहचान बन गई। आखिर क्यों अपनी हीरोइंस को सफ़ेद साड़ी पहनाया करते थे raj kapoor? इस रंग से आखिर उन्हें इतना लगाव क्यों था? तो चलिए जान लेते हैं इस दिलचस्प कहानी को। नरगिस, वैजयंतीमाला, साधना, तनुजा, सायरा बानो और न जाने कितनी अभिनेत्रियां जिन्होंने पर्दे पर सफेद साड़ी पहनी थी। आर के फिल्म्स की हीरोइंस का जब भी जिक्र आता है तो ज्यादातर दिमाग में सफेद साड़ी पहने एक एक्ट्रेस की छवि उभर कर आती है, चाहे फिर वो मेरा नाम जोकर की पद्मिनी हो, संगम में वैजयंती माला हो, सम शिवम सुंदरम की जीनत अमान हो, राम तेरी गंगा मैली की मंदाकिनी हो या फिर आवारा में नरगिस हो। raj kapoor की फिल्मों में हीरोइंस का सफेद साड़ी में नजर आना एक ट्रेंड सा बन गया था। शायद आप इस बात को नहीं जानते होंगे कि बरसात और आवारा में raj kapoor की हीरोइन नरगिस को जिस तरह से सफेद साड़ी में दिखाया गया था, वह ऑडियंस को इतना पसंद आया था कि उन्हें लेडी इन व्हाइट कहा गया था। फिल्म जागते रहो में raj kapoor की हीरोइन नरगिस फिल्म के लास्ट वाले सीन में raj kapoor को पानी पिलाने आती है, तब भी वो सफेद साड़ी में ही थी। raj kapoor की हीरोइन की सफेद साड़ी का जो कनेक्शन है वो कनेक्शन है उनकी पत्नी से। जी हाँ, raj kapoor की पत्नी कृष्णा raj kapoor भी हमेशा सफेद साड़ी ही पहना करती थी। इसके पीछे भी एक खास वजह थी। raj kapoor सफेद रंग को काफी पसंद करते थे और यही वजह थी कि न केवल उनकी पत्नी सफेद साड़ी पहना करती थी, बल्कि उनकी मूवीज की एक्ट्रेस भी सफेद साड़ी में नजर आती थी। ऐसा बताया जाता है कि raj kapoor जब अपनी पत्नी से पहली बार मिले थे तो उन्होंने सफेद साड़ी पहनी हुई थी और बालों में मोगरे का गजरा लगाया हुआ था। raj kapoor ने उन्हें पहले ही नजर में पसंद कर लिया था। raj kapoor ने खुद ही एक इंटरव्यू के दौरान इस बात को बताया था। उनकी बेटी रीमा ने भी एक इंटरव्यू के दौरान ये बताया था और वो हमेशा अपनी हीरोइन को सफेद साड़ी पहनने के लिए बोलते थे। बॉलीवुड के इसी तरह के पुराने किस्से या नए किस्से सुनने के लिए हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। हमारा वीडियो देखने के लिए दिल की गहराइयों से बहुत बहुत शुक्रिया।